हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल CREATOR KK में। Vsdc में क्रोमा स्क्रीन या फिर green screen कैसे यूज करते हैं, आज आप इस वीडियो में देखने वाले हैं। दोस्तों वीडियो को पूरा देखना और बीच में स्किप मत करना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने vsdc video editor को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद न्यू प्रोजेक्ट में जाना है। विंडो ओपन होने के बाद सबसे पहले आप जहां पर अपने प्रोजेक्ट का नाम देंगे। उसके बाद आपको सेटिंग में जहां नीचे रेजोल्यूशन कितना चाहिए वह आप सेट कर सकते हैं। जो भी आप वीडियो का रेजोल्यूशन सेट करना चाहते हैं वह आप जहां से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फिनिश पर क्लिक करें। फिनिश पर क्लिक करते ही यह विंडो ओपन होगा। बेसिकली यह पूछ रहा है कि आप कौन से वीडियो को इंपोर्ट करना चाहते हैं। तो मैं जहां से क्रोमा की वाला वीडियो सेलेक्ट कर लेता हूं, इसे हम इंपोर्ट करेंगे। इस तरह से हमारा क्रोमा की वाला वीडियो जा green screen वाला जो वीडियो है जहां पर आ जाएगा। अब यह वीडियो किस वीडियो के ऊपर लाना है बेसिकली, क्योंकि green screen तो हट जाएगी बट green screen हटाकर हमें किसी न किसी वीडियो के ऊपर लगाना होगा। तो उसके लिए एक दूसरा वीडियो सिलेक्ट कर लेते हैं। दूसरा वीडियो सिलेक्ट करते ही यह ऑप्शन आएगा, इसको ओके कर देना है। सेकंड वीडियो फर्स्ट वीडियो के बाद में आएगा। तो आप इस वीडियो को सेट कर सकते हैं। इसको सिलेक्ट करके ड्रैग करके नीचे वाले लाइन पर ड्रॉप कर देंगे। एक चीज ध्यान में रखना बहुत जरूरी है, वो यह कि जो भी green screen वाला वीडियो है या फिर क्रोमा की वाला वीडियो है उसे आप ऊपर रखेंगे ना कि नीचे। green screen वाले वीडियो पर क्लिक करते हैं। अब उसके बाद आपको एडिटर में वीडियो इफेक्ट्स पर जाना है। इस पर क्लिक करिए और फिर ट्रांसपेरेंसी में जाएंगे और ट्रांसपेरेंसी में सबसे नीचे background remover पर क्लिक करेंगे। एक ऑप्शन ओपन होकर आएगा, इसे कुछ नहीं करना है, इसे बस ओके कर देना है। ओके करने के बाद राइट साइड में प्रॉपर्टी विंडो ओपन होकर आ गई है। इसे थोड़ा सा हम नीचे स्क्रॉल करेंगे और हमें एक green screen वाला बॉक्स दिखाई देगा। इस ग्रीन बॉक्स के बगल में एक पेंसिल का आइकन दिखाई दे रहा है। इस पर हम क्लिक करेंगे और लाकर हम अपने वीडियो के ऊपर क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही green screen जो होगी वह हट जाएगी। अब आप इस वीडियो को जहां भी सेट करना चाहते हैं वहां पर सेट कर सकते हैं। जो हमने सेकंड वाला वीडियो सिलेक्ट किया था, यह वाला वीडियो बेसिकली उसके ऊपर आएगा। ग्रीन कलर हटाने के बाद कभी-कभी ऐसा होता है कि थोड़ा सा ग्रीन कलर रह जाता है, जैसे कि जहां पर थोड़ा सा ग्रीन कलर रह गया है, इसको इस थोड़ी सी ग्रीन कलर को हटाने के लिए क्या करना चाहिए, उसको करने के लिए आपको यहां राइट साइड प्रॉपर्टी में आना है।
जो ग्रीन कलर का बॉक्स है उसके बिल्कुल नीचे जहां पर कुछ ऑप्शंस दे रखे हैं, तो जो थर्ड ऑप्शन है मिनी क्रोम सिटी, उसके रेशियो को बढ़ाते जाएंगे। जैसे जैसे इसको बढ़ाते जाएंगे हमारा ग्रीन कलर हटता जाएगा। अब देखिए यहां पर कहीं भी ग्रीन कलर दिखाई नहीं दे रहा है और सभी जगह से ग्रीन कलर हट चुका है। ग्रीन कलर हटाने के बाद आप अपने प्रोजेक्ट को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। अब अगर आप ऐसे ही कोई और वीडियो देखना चाहते हैं या कोई और टूल सीखना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको बहुत पसंद है। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको ऐसे ही वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं ऐसे ही किसी और वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।